वायरल खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे कि हमारी सारी खबरें आप तक सबसे पहले पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका संबंध त्रेता युग से जुड़ा हुआ है। माता सीता का जन्मस्थल Mithila है। धार्मिक और ऐतिहासिक महत्व के कई धरोहरों के लिए ये जगह विश्व प्रसिद्ध है। सुंदर घाटी, पहाड़ों से घिरे खूबसूरत शहर, झील, झरना और बीच घूमने तो कई बार जा चुके होंगे आप। उनमें से पहला स्थान है जनकपुर धाम। Nepal में स्थित जनकपुर हिंदुओं का बड़ा तीर्थ स्थल है। माता सीता के पिता महाराजा जनक यहाँ के यहाँ राज करते थे। भगवान राम की शादी सीता से यहीं हुई थी। इस पावन स्थान स्थान पर काफी भारी संख्या में लोग दर्शन के लिए आते हैं। अहिल्या स्थान। रामचरितमानस में तुलसीदास और रामायण में वाल्मीकि ने इस भूमि को काफी पावन बताया है। यह जगह भारत सरकार द्वारा विकसित हो रहे रामायण सर्किट का हिस्सा है। यहीं से कुछ दूर स्थित ब्रह्मपुर गौतम ऋषि से जुड़ा स्थान है। बलिराजगढ़। यह आर्कियोलॉजिस्ट सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा संरक्षित स्थल है और इसे राजा बलि के गढ़ के रूप में जाना जाता है। पांच चरणों में हुई खुदाई में यहाँ तीन हजार साल पुरानी सामग्री मिली थी। बिस्फी मधुबनी। यह जगह जगह कवि कोकिल विद्यापति का जन्म स्थल है। उन्होंने यहाँ पर ही संस्कृत और मैथिली में कई ग्रंथों व गीतों की रचना की थी। पुनौरा धाम सीतामढ़ी। बिहार के सीतामढ़ी जिले में स्थित पुनौरा धाम माता सीता का स्थल है। हल चलाते समय राजा जनक को इसी जगह पर सीता मिली थी। राजनगर दरभंगा। यह दरभंगा रियासत की पुरानी राजधानी रही है। दरभंगा महाराज के पुराने महलों के भग्नावशेष यहाँ की ऐतिहासिक समृद्धि को आज भी जिंदा रखे हुए हैं। हालांकि यहाँ के महल अब खंडहर हो चले हैं। यह बिहार के मधुबनी में स्थित है।